जय हिंद दोस्तों, मैं शिवांश सर आपका आज आपको बताऊंगा MULTIMEDIA से रिलेटेड बेस्ट क्वेश्चंस, ठीक है ना। देखिए इसका MULTIMEDIA जो है इसका एक पार्ट, एक और पार्ट वीडियो आपका, उसका लिंक आपको हमारे चैनल के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा इस वीडियो के, ठीक है। और उसको आप जा करके देख लीजिएगा, वो थोड़े बेसिक क्वेश्चन थे, थोड़े इजी इजी हैं, ठीक है। और ये जो है थोड़ा नेक्स्ट लेवल के क्वेश्चन हैं, ठीक, वो भी इंपॉर्टेंट थे और ये भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है ना। चलिए, और आपसे एक रिक्वेस्ट और है कि आप हमारे टेलीग्राम चैनल से भी जुड़िए, इसका भी लिंक आपको हमारे चैनल के डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अपने पहले क्वेश्चन पे चला जाए। Which one of the following is the characteristic of a multimedia system? निम्नलिखित में से कौन सा एक MULTIMEDIA सिस्टम की विशेषता है, ठीक है ना। चलिए कौन सी है भाई बताइए जल्दी से। हाई स्टोरेज है, हाई डेटा रेट्स है, both C, both A and B, या फिर D none of the above, ठीक है। तो देखिए MULTIMEDIA हमको हाई स्टोरेज भी देता है और हाई डेटा रेट भी देता है, ठीक है, मतलब कि ए और बी दोनों सही है, तो इसीलिए हमारा जो रिक्वायर्ड ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा सी, ठीक है दोस्तों। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चला जाए। ठीक, देखिए फुल फॉर्म आ गया। मैं अपने हर वीडियो में बोलता हूं कि फुल फॉर्म को जरूर ध्यान में रखा करिए, जरूर से, ठीक है ना। चलिए AIFF stands for, यानी कि ये AIFF का फुल फॉर्म पूछ रहा है। क्या होता है AIFF का full form? Audio interchange file format, audio interchange file folder, audio internet file format, या फिर C A S C I I interchange file format. चलिए बताइए इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा ए, ठीक है ना। क्या ए का मतलब कौन सा? Audio interchange file format. देखिए ऑडियो इंटरचेंज फाइल फॉर्मेट ये एक ऐसा फाइल फॉर्मेट है ना जो कि मोबाइल फोन्स के लिए बनाया गया था, ठीक है ना। किसके लिए बनाया गया था? मोबाइल फोन्स के लिए। और मोबाइल फोन्स में क्या होता है कि जो हम लोग ऑडियो सेव करके रखते हैं ना, वो फॉर्मेट जो होता है वो करीब करीब इसी का होता है, AIFF का ही होता है। और इसको इन्वेंट किया था एप्पल ने, ठीक है। जो एप्पल इनकॉर्पोरेशन है आपकी, जिसके आप फोन देखते होंगे, आईफोन हो गया या मैकबुक हो गई, उसी का, उसी ने सबसे पहले इसको बनाया था, ठीक है। ध्यान में रखिएगा इस चीज को। चलिए आगे बढ़ते हैं अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्या है नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा? Which one, which of the following tags can be, can not be used to include audio on a web page? Web page पर ऑडियो शामिल करने के लिए निम्नलिखित में से कौन से, कौन सा टैग इस्तेमाल नहीं किया जा सकता, ठीक है। मतलब अगर हम वेब पेज, को, वेब पेज पे ऑडियो अगर हमें लगाना है तो नीचे कौन सा ऐसा फॉर्मेट है जो कि हम उसमें टैग नहीं कर सकते हैं वेब पेज पर, ठीक है। तो कौन सा, कौन कौन सा ऑप्शन है इसमें? ए है बीजी साउंड, बी है म्यूजिक, सी है ऑब्जेक्ट, या फिर D all of the above. तो देखिए हम बीजी साउंड ऐड कर सकते हैं, ठीक है ना, बीजी साउंड तो ऐड किया जा सकता है। अब लेकिन यहाँ पूछा क्या है? Can not पूछा है, ठीक है ना, can not है, ठीक है। कौन सा इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं ये हमसे पूछा है। तो बीजी साउंड तो इस्तेमाल कर सकते हैं, तो इसलिए ये नहीं होगा। ऑब्जेक्ट तो हम लोग इस्तेमाल करते ही है, तो ये भी नहीं होगा। ऑल ऑफ the above भी नहीं होगा, तो इसलिए जो रिक्वायर्ड ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा बी, ठीक है। इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो कौन सा होगा? बी, यानी कि म्यूजिक का जो फॉर्मेट होता है वो हम उसमें पूरा पूरा नहीं लगा सकते वेब पेज पर, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है, काफी लंबा क्वेश्चन आ गया ये तो, है ना। <laughs> कोई बात नहीं। An audio repository is which of the following, एक ऑडियो रिपोजिटरी जो होता है निम्नलिखित में से कौन सा है, कौन सा है भाई? ऑप्शन पढ़ा जाए, A web page presentation that warehouse audio files, web प्रस्तुति जो ऑडियो फाइलों का भंडारण करती है। A website that provide tutorials on sound, web page, website, web एक वेबसाइट जो ध्वनि पर ट्यूटोरियल प्रदान करती है, या फिर C a web server capable of playing audio files, एक वेब सर्वर जो ऑडियो फाइलों को चलाने में सक्षम है, या फिर D a library cataloguing all M I D I यानी मिडी साउंड म्यूजिक, सभी मिडी संगीत को सूचीबद्ध करने वाला एक पुस्तकालय, ठीक है ना। चलिए इसका जो करेक्ट आंसर कौन सा होगा, किसी को कोई गेस? इसका जो करेक्ट आंसर है वो होगा वेब प्रेजेंटेशन ऑडियो फाइल, ठीक है। करेक्ट आंसर कौन सा हो जाएगा, ए, ठीक है ना। अच्छा चलिए, अभी जो यहाँ पे डी ऑप्शन है उसमें मिडी है, ठीक है। अपने मैंने पिछले वीडियो में मिडी का फुल फॉर्म बताया था, तो अगर आपको मिडी का फुल फॉर्म याद हो तो आप जरूर से कमेंट करके बताइए इसका जो फुल फॉर्म है वो क्या होगा, मैंने अपने पिछले वीडियो में बताया है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे क्या पूछ रहा है कि which of the following does MPEG stand for, निम्नलिखित में से किसके लिए, किसके लिए एमपीजी, एमपीईजी का अर्थ है। मतलब कि अब देखिए यहाँ पे फिर से एमपीईजी का फुल फॉर्म पूछा है, ठीक है ना, एमपीईजी का फुल फॉर्म यहाँ पे पूछा हुआ है। तो ऑप्शन क्या क्या है अपने पास, A movie and protocols engineering group, B motion picture experts group, C movie protocol experimentation group, या फिर D movie protocol experts group, ठीक है। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो कौन सा होगा, बी, ठीक है ना, B motion picture experts group. देखिए ये होता क्या है मोशन पिक्चर एक्सपर्ट्स ग्रुप, ये एक अलायंस है, ये एक अथॉरिटी कह लीजिए आप, जो कि आईएसओ द्वारा एस्टैब्लिश्ड है, ठीक है। और ये जो भी हम लोग ग्राफिक्स मीडिया अपलोड या उसकी कोडिंग वगैरह जितनी होती है वो सारी जो चेकिंग होती है ना वो इसी के द्वारा होती है, यानी मोशन पिक्चर एक्सपर्ट्स ग्रुप के द्वारा ही होती है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब देखिए फिर से यहाँ पे हमसे पूछा है क्या V R M L stand for, ये देखिए अब यहाँ पे फिर से फुल फॉर्म हमसे पूछ लिया, ठीक है, फुल फॉर्म ही है ये, है ना। तो क्या क्या ऑप्शन अपने पास, ए है virtual reality marking language, B है virtual reality makes up language, C है वर्चुअल रियलिटी मार्कअप लैंग्वेज, या फिर डी है वेरी रियल मार्किंग लैंग्वेज, ठीक है ना। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा सी वाला, ठीक है, सी वाला इसका करेक्ट आंसर होगा, यानी कि virtual reality markup language. Virtual reality तो आप लोग जानते हैं ना, जो आजकल पी एस फोर चले हुए हैं, पी एस सिक्स जो चला हुआ है, जिसमें गॉगल्स पहना दिया जाता है और फील एकदम यही होता है कि हम उसी एकदम गेम के वर्ल्ड में ही हैं हम लोग, ठीक है, वही होती है वर्चुअल रियलिटी, उसी के बारे में था ये, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
क्या है अपना next question, seventh, which of the following is the M I M E type for a V R M L file. निम्नलिखित में से वी आर एम एल फाइल के लिए एम आई एम ई प्रकार है, मतलब कि एम आई एम ई जो टाइप है वी आर एम एल फाइल का वो कौन सा है, नीचे दिया है। चलिए बताइए जल्दी से। A model slash V R M L, या फिर MIDI slash V R M L, या फिर three D slash V R M L, या फिर D audio slash V R M L. तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा ए, यानी कि model slash V R M L, ठीक है ना। एम आई एम ई का फुल फॉर्म ऊपर बताया था मैंने। चलिए आगे बढ़ते हैं। Which of the following extensions would you not expect to see on a V R M L file, यानी कि आप निम्न में से किस एक्सटेंशन को वी आर एम एल फाइल में देखने की अपेक्षा नहीं करेंगे। देखिए ध्यान से पढ़िएगा, नहीं है मतलब नॉट, नॉट एक्सपेक्टेड है, ठीक है ना। चलिए कौन सा ऑप्शन कौन कौन सा है, ए है वी आर, बी है डब्ल्यू आर जेड, सी है W R L dot G Z, या फिर डी है डब्ल्यू आर एल, ठीक है। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो कौन सा हो जाएगा, ए, यानी कि वी आर, ठीक है ना। वी आर जो फॉर्मेट है वो हम, वो जो एक्सटेंशन है ये हम वी आर एम एल फाइल पर नहीं देखते हैं या ना ही एक्सपेक्ट करते हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पे हमसे क्या पूछा है कि जो स्टेटमेंट नीचे दिए गए हैं, जितने स्टेटमेंट दिए गए हैं उनमें से फॉल्स कौन सा है, ठीक है। ट्रू नहीं पूछा, फॉल्स मतलब कि गलत कौन सा स्टेटमेंट है, ठीक है ना। चलिए कौन सा गलत है भैया, पहले पढ़ ले सारे statement. A, standards are evolving for multimedia formats, multimedia प्रारूपों के लिए मानक विकसित हो रहे हैं। B, multimedia annoys many web users because it forces them to learn to program. Multimedia कई वेब उपयोगकर्ताओं को परेशान करता है क्योंकि यह उन्हें प्रोग्राम सीखने के लिए मजबूर करता है। There are at least hundred different plugins, कम से कम हंड्रेड अलग अलग प्लग इन है। डी है कंपैरिजन, ये सी हो गया, डी है अब comparison plays a big role in how fast multimedia elements can be transferred over the internet. Internet पर MULTIMEDIA तत्वों को कितनी तेजी से स्थानांतरित किया जा सकता है, इसमें तुलना की एक बड़ी भूमिका निभाती है, ठीक है। तो ये जो ऑप्शन जितने हैं, जैसे बी वाला आपका हो गया और सी वाला हो गया और डी वाला जो हो गया, ये सारे क्या हैं, सही हैं, ठीक है। ये जितने स्टेटमेंट्स हैं ये सारे सही हैं, तो इसीलिए अपना जो रिक्वायर्ड स्टेटमेंट हो जाएगा वो ए हो जाएगा, यानी कि जो ए स्टेटमेंट है वो क्या है, फॉल्स है। बाकी सब क्या है, जो रेस्ट हैं जितने बचे हुए हैं, ये भी ट्रू है, ये भी ट्रू है और ये भी ट्रू है, ठीक है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है हमसे कि in the top level domains dot N O M specifies, शीर्ष स्तर के डोमेन में डॉट एन ओ एम निर्दिष्ट करता है। ये क्या निर्दिष्ट करता है? ऑप्शन पढ़ा जाए इसका। A commercial entities, B non government organisations, या फिर C online companies and business, या फिर डी पर्सनल साइट्स। ठीक है, तो कौन सा है जो डॉट एन ओ एम को स्पेसिफाइज यानी डॉट एन ओ एम को निर्दिष्ट करता है? कौन सा है? डी। ठीक है, पर्सनल साइट्स। ठीक है ना, चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे क्या बोल रहा है? Hardware that creates sound from a mathematical representation. Hardware जो गणितीय निरूपण, निरूपण से ध्वनि उत्पन्न करता है। ठीक है ना, मतलब ऐसा कौन सा हार्डवेयर है, इसमें ये पूछ रहा है कि ऐसा कौन सा हार्डवेयर है जो कि मैथमेटिकल रिप्रेजेंटेशन यानी कि गणितीय निरूपण से साउंड, साउंड को निकाल सकता है यानी ध्वनि उत्पन्न कर सकता है। ठीक है ना, कौन सा है भाई? ए है साउंड सिंथेसाइजर, बी है स्पीकर, सी है स्टैम्पर्स, या फिर डी है सेट टॉप बॉक्स। ठीक है, सेट टॉप बॉक्स को तो आप लोग जानते ही होंगे, आजकल जो टीवी वगैरह में बहुत ज्यादा ही चल रहा है, टाटा स्काई हो गया, वीडियोकॉन डी टू एच हो गया, ये सारे जितने हैं, अब तो एयरटेल का भी आ गया है, है ना। तो जो ए वाला है वो करेक्ट आंसर है। ठीक है ना, ए वाला अपना करेक्ट आंसर है। ये क्या करता है, जो मैथमेटिकल रिप्रेजेंटेशन होती है उससे ये साउंड प्रोड्यूस करता है, साउंड को क्रिएट करता है। ठीक है ना, चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्या बोल रहा है next question? A good example of hypermedia in actual use is. वास्तव उपयोग में हाइपरमीडिया का एक अच्छा उदाहरण है। अ ऑडियो टाइप, मतलब जो अपना हाइपरमीडिया है, आजकल जो हाइपरमीडिया भी चल रहा है, तो नीचे जितने ऑप्शन दिए गए हैं उसमें से कौन सा एक हाइपरमीडिया का एक्चुअल यूज का एक गुड एग्जाम्पल है, एक अच्छा उदाहरण है। ठीक है ना, अच्छा उदाहरण एग्जाम्पल आपको बताना है। ठीक है, क्या क्या है? ए वीडियो टेप, बी है ऑडियो टेप, सी है इंटरनेट, या फिर डी है ऑल ऑफ द अबव. ठीक है, तो आजकल हम लोग ना वीडियो टेप ज्यादा सुनते हैं ना ऑडियो टेप ज्यादा सुनते हैं, तो ये भी हट गया, ये भी हट गया, और अगर ये दोनों हट गया तो ऑब्वियस ही बात है ये भी हट ही जाएगा ऑल ऑफ द अबव. तो इसीलिए अपना जो रिक्वायर्ड ऑप्शन हो जाएगा वो कौन सा हो जाएगा? सी हो जाएगा। ठीक है ना, मतलब कि इंटरनेट, आजकल इंटरनेट पर ही तो हम ज़्यादातर काम हम लोग कर रहे हैं, इसीलिए इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा? इंटरनेट हो जाएगा। अभी जो आप ये वीडियो देख रहे हैं वो भी इंटरनेट पर ही आप देख रहे हैं, है ना, यूट्यूब के थ्रू, तो इसी वजह से इंटरनेट करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है? In which type of streaming multimedia file is delivered to the client but not shared. मतलब किस प्रकार की स्ट्रीमिंग MULTIMEDIA फाइल क्लाइंट को डिलीवर की जाती है लेकिन शेयर नहीं की जाती। ठीक है, मतलब किस, किस तरह की स्ट्रीमिंग है जिसमें कि जो MULTIMEDIA फाइल है वो और जो, और जो क्लाइंट है, यानी क्लाइंट जैसे आप लोग हुए या हम लोग हुए, ठीक है ना, तो क्लाइंट हम लोग हुए, और ऐसी कौन सी MULTIMEDIA जिसमें कोई भी फाइल जो है वो हम तक आती तो है, हम तक शेयर होती है, लेकिन हम तक डिलीवर नहीं होती।
ठीक है, ठीक है, तो इसका जो करेक्ट आंसर कौन सा है भैया, ऑप्शन पढ़ा जाए, real real time streaming, B compression, C progressive downloads या फिर D none of the above. ठीक है, तो करेक्ट आंसर कौन सा हो जाएगा, रियल टाइम स्ट्रीमिंग। ठीक है, रियल टाइम स्ट्रीमिंग इसका करेक्ट आंसर होगा। इसमें क्या होती है, फाइल हम तक डिलीवर तो होती है लेकिन शेयर्ड नहीं होती। देखिए लिखा है ना नॉट शेयर्ड, ठीक है ना, देखिए शेयर नहीं की जाती है, ठीक है, शेयर नहीं की जाती है, इसीलिए तो लाइव रियल टाइम स्ट्रीमिंग में क्या होता है, फाइल्स हमारे पास आ तो जाती हैं, डिलीवर तो होती हैं लेकिन शेयर नहीं होती। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है, each algorithm can be optimized to meet the timing deadlines and rate requirements of continuous media. निरंतर मीडिया की समय सीमा और दर आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए कौन सा एल्गोरिदम अनुकूलित किया जा सकता है? कौन कौन सा ऑप्शन है भैया? A earliest deadline first scheduling, B scan EDF scheduling, C both A and B या फिर D none of the above. ठीक है, तो इसमें जो है ना, जो कौन सा एल्गोरिथम यूज होता है, तो देखिए अर्लीस्ट डेडलाइन फर्स्ट शेड्यूलिंग ये भी यूज होता है और स्कैन ईडीएफ शेड्यूलिंग ये भी यूज होता है। तो इसके लिए इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सी, क्योंकि ये दोनों हम लोग यूज करते हैं। ठीक है, ये दोनों एल्गोरिथम जो है ये हम लोग यूज कर रहे होते हैं। ठीक है ना, नेक्स्ट क्वेश्चन अपना क्या आ गया, क्या है नेक्स्ट क्वेश्चन भैया? हाँ, नेक्स्ट क्वेश्चन है, a multimedia system require hard real time scheduling. Multimedia system को कठिन रियल टाइम शेड्यूलिंग की आवश्यकता होती है। चलिए पढ़ते हैं जरा क्या क्या ऑप्शन है। A to ensure critical task will be serviced within timing deadlines, यह सुनिश्चित करने के लिए कि महत्वपूर्ण कार्यों को समय सीमा के भीतर पूरा किया जाएगा। B to deliver the media file to the client, client को मीडिया फाइल डिलीवरी डिलीवर करने के लिए। C to minimise the delay, देरी को कम करने के लिए, या फिर डी फॉर सिक्योरिटी। ठीक है, तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा to ensure critical task will be delivered within timing deadlines, यानी कि यह सुनिश्चित करने के लिए कि महत्वपूर्ण कार्यों को सीमा के भीतर पूरा किया जाएगा। ठीक है, तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ए। ठीक है, चलिए आप, आप लोगों से यार रिक्वेस्ट है, अगर आपको ये सारे क्वेश्चंस पीडीएफ फॉर्मेट में चाहिए तो जो हमारे चैनल का डिस्क्रिप्शन है उस पर आपको, जो वीडियो का डिस्क्रिप्शन होगा उस पर आपको हमारे टेलीग्राम के चैनल का भी लिंक मिल जाएगा, तो उस पर आप चले जाइए, आप आराम से वहाँ से पीडीएफ डाउनलोड कर लीजिए, फिर नोट्स बनाइए। इसी ये जितने क्वेश्चन है ना वो वहाँ आपको मिल जाएंगे एकदम अच्छे से, एकदम प्रॉपर लिखे हुए, और तो आप वहाँ से डाउनलोड करके आप अपना नोट्स बना सकते हैं, प्रिपरेशन करिए अच्छे से। और बहुत से लोग डेट्स के लिए पूछ रहे हैं कि डेट कब आएगी, डेट कब आएगी। देखो यार, अभी जो पुराना नोटिफिकेशन था वही है अभी लेटेस्ट अपडेट की दिसंबर के सेकेंड वीक में। हाँ, अब ये बात भी सही है कि यार दिसंबर का सेकेंड वीक भी लग चुका है, अभी तक भी कोई नोटिफिकेशन नहीं आया है। जुड़े रहिए आप लोग हम लोग के साथ, और जो भी इन्फॉर्मेशन होगी आप लोगों तक, जो भी हमको पता चलेगा तुरंत पहुंचाएंगे, ठीक है ना। बाकी आप नोटिफिकेशन सारे ऑन रखिए, चैनल को सब्सक्राइब रखिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, थैंक यू।